जय हिंद दोस्तों, Rakshit khanna के इस चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस video में मैं आपको कुछ सैनिक समाचार देने वाला हूं। पहला पॉइंट देखिए, माइग्रेटेड पेंशनर्स अपना Life Certificate बैंक में भी सबमिट कर सकेंगे। Life Certificate सबमिट करने के मामले में बैंक आपकी हेल्प करेगा। दोस्तों ये बहुत अच्छी खबर है पेंशनर्स के लिए। जो पेंशनर्स परेशान हो रहे थे कि हमें यूजर नेम पासवर्ड मिल चुका है और हम कई तरीके से कोशिश कर रहे हैं अपना Life Certificate सबमिट करने की, लेकिन हो नहीं पा रहा है। तो दोस्तों ऐसे पेंशनर्स जो परेशान हैं, Life Certificate सबमिट नहीं कर सकते, वो बैंक जाकर भी अपना Life Certificate सबमिट कर सकते हैं। दोस्तों ये तो बात हुई उन पेंशनर्स के लिए जिनको यूजर नेम और पासवर्ड मिल चुका है, जो कोशिश कर रहे हैं ऑनलाइन तरीके से Life Certificate सबमिट करने की, वो बैंक जाकर भी कर सकते हैं। दोस्तों ये जो आप कोशिश करेंगे ये आप नवंबर में करेंगे। अब बात आती है दोस्तों उनके लिए जिनको यूजर नेम और पासवर्ड नहीं मिला है, सिर्फ बैंक से उनको एक मैसेज आया था कि आपका जो Pension है वो ट्रांसफर करा जा रहा है बैंक से स्पर्श पे। तो दोस्तों उनको वेट करना है यहाँ पे स्पर्श Ppo का। अगर किसी कारणवश आपको यूजर नेम पासवर्ड नहीं मिलता तो दोस्तों फिर आप बैंक जाके अपना Life Certificate सबमिट कर सकेंगे। लेकिन फिलहाल दोस्तों आपको वेट करना पड़ेगा स्पर्श Ppo का, जिनका बैंक से मैसेज आया था Migration का। दोस्तों पहला पॉइंट आपने यहां पे समझ लिया। अब दोस्तों एक फॉर्मेट है Life Certificate डिटेल्स का जो आपको बैंक देना पड़ेगा, जिसमें Ppo number, ई Ppo number पुराना, bank account number, name of pensioner, family pensioner का name, class of pension, A for service pension, B for family pension, कौन सी क्लास है दोस्तों, ए या बी। फिर date of submission of Life Certificate, यानी उस दिन की डेट जब आप Life Certificate सबमिट करेंगे। तो दोस्तों ये कुछ इस तरीके का फॉर्मेट है। इस फॉर्मेट में आपको अपनी डिटेल्स भर के बैंक में सबमिट करनी पड़ेगी। दोस्तों ये जो पूरा प्रोसीजर है ये नवंबर से स्टार्ट होगा। दोस्तों अगर आप अक्टूबर में जाएंगे, अभी जाएंगे तो दोस्तों बैंक नहीं लेगा। जो भी ये प्रोसीजर है दोस्तों ये नवंबर से स्टार्ट होगा। तो दोस्तों आपको यहां पे वेट करना है नवंबर आने का। दूसरा पॉइंट समझिए दोस्तों, अगर कोई पेंशनर स्पर्श या कैफे से Life Certificate सबमिट नहीं कर पाता तो पेंशनर्स को बैंक जाना होगा, तब बैंक आपका Life Certificate लेगा। दोस्तों ये बात आपने समझ ली। तीसरा पॉइंट देखिए, migrated and not migrated pensioners भी अपना Life Certificate बैंक में सबमिट कर सकेंगे। दोस्तों यानी जिनका Migration हो रखा है और वो किसी कारणवश अपना Life Certificate सबमिट नहीं कर पा रहे हैं ऑनलाइन, तो दोस्तों वो पेंशनर्स भी, फैमिली पेंशनर्स भी बैंक जाके अपना Life Certificate सबमिट कर सकते हैं। दूसरा, नॉट माइग्रेटेड पेंशनर्स, यानी जिनको कोई मैसेज प्राप्त नहीं हुआ है, वो पेंशनर्स भी अपना बैंक जाके Life Certificate दे पाएंगे।
अब दोस्तों चौथा पॉइंट देखिए, जिन पेंशनर्स को सिर्फ मैसेज मिला है Migration का लेकिन यूजर नेम और पासवर्ड नहीं मिला है, उन्हें अभी वेट करना है स्पर्श Ppo का। उन्हें लगातार पीसीडीए की साइट पर चेक करते रहना है अपना स्टेटस, और टोल फ्री नंबर पीसीडीए से भी बात करके आप स्पर्श Ppo जान सकते हैं। दोस्तों एक सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आपको समझाना चाहूंगा, जिनको सिर्फ बैंक से मैसेज प्राप्त हुआ है Migration का और उनको अभी तक ना ही यूजर नेम मिला है, ना ही स्पर्श Ppo मिला है, ना ही पासवर्ड मिला है, तो दोस्तों उन पेंशनर्स को यहां पे वेट करना है स्पर्श Ppo का। और स्पर्श Ppo लेने के लिए आपको पीसीडीए के टोल फ्री नंबर पे बात करनी पड़ेगी। आपको पीसीडीए भी प्रोवाइड करा सकता है स्पर्श का Ppo नंबर। दूसरा, आपको पीसीडीए की साइट पे जाके अपना Migration स्टेटस चेक करते रहना है, जिसमें कईयों को वहां पे दिखता है will be available soon, तो आपको वहां पे भी चेक स्टेटस करना है। दोनों जगह दोस्तों आपको करना है। दोस्तों ये बात आपने यहां पे समझ ली। अब दोस्तों आगे समझते हैं, जिन पेंशनर्स को अभी तक कोई मैसेज प्राप्त नहीं हुआ है बैंक की तरफ से, वो अपना Life Certificate बैंक में ही सबमिट करेंगे नवंबर में। ये बात दोस्तों आपने समझ ली। आगे चलते हैं, फर्जी तरीके से Life Certificate सबमिट या अपडेट करने वाले लोगों से सावधान रहें। फोन पर आए ओटीपी को किसी के साथ शेयर ना करें। दोस्तों आजकल फर्जी तरीके से आपका Life Certificate सबमिट किया जा रहा है। आपके फोन पे ओटीपी आता है, आपकी कुछ डिटेल्स मांगते हैं और जैसे ही आप ओटीपी बताते हो तो आपका बैंक अकाउंट खाली हो जाता है। तो किसी के साथ भी आपको अपना ओटीपी शेयर नहीं करना है, चाहे कोई सा भी हो दोस्तों, वो किसी के साथ भी आपको अपनी पर्सनल डिटेल शेयर नहीं करी है। क्योंकि दोस्तों बैंक या फिर पीसीडीए स्पर्श कोई आपको फोन करके ये नहीं बोलता कि आप अपना Life Certificate सबमिट करें, आप हमें डिटेल्स बताइए, कोई नहीं बोलेगा दोस्तों। सिर्फ वही दोस्तों आपकी डिटेल पूछेगा जिसे फर्जी चीजें करनी है, तो आप सतर्क रहिए। एक और चीज दोस्तों मैं आपको समझाना चाहूंगा, जैसा कि बोला गया है कि पेंशनर्स का जो Life Certificate है वो बैंक भी ले सकेगा। दोस्तों जो बैंक लेगा वो एक सब्जेक्ट पे लेगा, सिर्फ Life Certificate, सिर्फ वो Life Certificate आपका सबमिट करेगा। अगर आप उसे बोलेंगे कि इस वर्ष में मुझे ये प्रॉब्लम आ रही है, इसकी प्रोफाइल नहीं खुल रही है, ये टेक्निकल प्रॉब्लम है, तो दोस्तों बैंक उसे एक्सेप्ट नहीं करेगा। सिर्फ दोस्तों बैंक को जो ऑर्डर दिए गए हैं वो सिर्फ Life Certificate को लेकर दिए गए हैं कि आप पेंशनर्स का Life Certificate लीजिए। स्पर्श से रिलेटेड जो भी आपको कुछ दिक्कतें हैं वो दोस्तों Sparsh service centre, common service centre या फिर Sparsh toll free number, PCDA यही हल करेगा, या फिर आप खुद टेक्निकली उसे सॉल्व कर सकते हैं। बैंक इसमें कोई हेल्प नहीं करेगा, बैंक सिर्फ आपका Life Certificate लेगा जहां तक उसे ऑर्डर प्राप्त हुए।
आगे समझते हैं दोस्तों। दोस्तों सातवां पॉइंट दोस्तों ये है डिपेंडेंट्स के लिए, जो ex servicemen के जो डिपेंडेंट्स मेंबर है उनके लिए दोस्तों ये News है। सभी भूतपूर्व सैनिकों से अनुरोध है कि वह व्यक्तिगत लॉगिन द्वारा वेबसाइट में माता-पिता सहित 18 वर्ष से अधिक आयु के आश्रितों के पिछले दो वर्ष के टीडीएस 26 एएस फॉर्म को अपलोड करें। ECHS सुविधाओं की पात्रता के लिए इसे 1 नवंबर 2022 तक अनिवार्य रूप से अपलोड करना आवश्यक है। यही फॉर्म अपलोड नहीं किया जाता तो आश्रितों का ECHS card 1 नवंबर 2022 से स्वचालित रूप से बंद हो जाएगा। भूतपूर्व सैनिकों और उनकी पत्नी के लिए ऐसी किसी कार्रवाई करने की जरूरत नहीं है। पहले नोटिफिकेशन की जांच करें, फिर अपलोड करें। दोस्तों ये है ECHS card के लिए कि जो उनकी पूरी प्रक्रिया है उसके लिए 26 एएस फॉर्म अपलोड करना होगा डिपेंडेंट्स मेंबर्स का। अगर दोस्तों वो नहीं करते हैं तो 1 नवंबर 2022 के बाद से उनका कार्ड रद्द हो जाएगा। और दोस्तों ये काम करने से पहले आपको एक नोटिफिकेशन की जांच करनी है कि आपको नोटिफिकेशन क्या शो हो रहा है। तो दोस्तों ये काम करेगा पूर्व ex servicemen इंडिविजुअली, अपना वो लॉगिन करेगा तब वो डिटेल्स चेक कर पाएगा। अब दोस्तों लास्ट पॉइंट देखिए, सेना ने अग्निवीरों को बैंकिंग सुविधा देने के लिए 11 बैंकों से किया है करार। दोस्तों अग्निवीरों के लिए खुशखबरी है कि जो सेना है उन्होंने 11 बैंकों के साथ करार किया है। तो दोस्तों ये जो सुविधा है ये अग्निवीरों के लिए। तो दोस्तों ये मैंने आपको कुछ सैनिक समाचार दिए, इसके रिगार्डिंग आपको और कुछ पूछना हो तो दोस्तों आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। वीडियो आपको अच्छा लगता है वीडियो को लाइक करें और दोस्तों वीडियो को आप शेयर कर दीजिए हर एक जगह। तब तक के लिए thank you.